हेलो दोस्तों, मैं ramvyasyadav आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल ITI guideline में सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं आपके लिए फिर से आज MCQ क्वेश्चन लाया हूं, जिसमें आपको जो ये लेसन चल रहा है हमारा सुक्ष्मापी यन्त्र, कौन सा लेसन चल रहा है? सुक्ष्मापी यन्त्र, प्रिकॉशन इंट्रोडक्ट इंस्ट्रूमेंट्स। तो इसके बारे में आप बढ़िया तरीके से जान लें और समझें और ये क्वेश्चन याद कर लें। जो भी लेसन मैं बता रहा हूँ सभी लेसन का बारी बारी एक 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 करके मैं लेसन बता रहा हूँ। हर लेसन से जितने भी वीवीआई क्वेश्चन हैं उनको मैं छाट कर ला रहा हूँ और आपके लिए सामने वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। तो इस वीडियो को आप आसानी तरीके से आप याद कर ले सकते हैं, इसलिए कि इसमें तो ज़्यादा क्वेश्चन है और ना ही ज़्यादा उटपटांग क्वेश्चन है। जो भी क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन वीवीआई हैं आपके लिए, आप ही के लिए बहुत मस्त क्वेश्चन है, जो कि आप इस क्वेश्चन के जरिए आप ये सारे एग्जाम आप तैयारी कर सकते हैं। जितने भी इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं आप इसके जरिए टोटल आप एग्जाम को तैयारी कर सकते हैं। <clears throat> जैसे कि आप ITI में एडमिशन है तो NCVT या SCVT से जो भी मैकेनिकल ट्रेड से पढ़ रहे हैं उनके लिए लाभदायक होगा, या फिर ordnance factory, SAIL, भेल, RRB, LP, ETC all technical exam, जितने भी ITI लेवल पे, पॉलिटेक्निक लेवल पे जो भी एग्जाम है, बीटेक लेवल पे, उनके लिए बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन होंगे। तो आइए मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को शुरू से बिना स्किप के शुरू से अंत तक देखें। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिले और आप उसका लाभ ले सकें। आइए मैं बताता हूं कि आपके लिए मैं तीन सब्जेक्ट का क्लास ले रहा हूं। मैं खुद यूट्यूब पे वीडियो अपलोड कर रहा हूं आपके लिए मैं, जो कि पहला है आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग का क्लास मैं ले रहा हूं, जो कि अभी उसमें एंगल चल रहा है, बहुत ही वीवीआई क्लास चल रहा है, आप क्लास को देखना ना भूलिए। और थ्योरिकल जो कि दूसरा चल रहा है Fitter trade theory, जो कि आज आप देख रहे हैं उसका MCQ में डाला हूं। और तीसरा है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस। ये तीनों लेसन सब्जेक्ट का मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं, आप मेरे साथ बने रहें। आप हमेशा सफलतापूर्वक आप अपनी सफलता को हासिल कीजिएगा। तो आइए ज़्यादा टाइम पास न करते हुए अपना पहला क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोलता है? पहला क्वेश्चन है हमारा कि डेप्थ माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट होता है। ऑप्शन दिया हुआ है हमारा 0.01 mm, 0.025 mm, 0.001 mm, 0.0001 mm। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, 0.01 mm। Option number A correct answer, right answer होगा।
चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है देखिए, अगला क्वेश्चन है मीट्रिक बर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट होता है। ऑप्शन हमारा दिया हुआ है zero point zero one M M, zero point zero two five M M, zero point zero zero one M M, zero point zero zero one M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? Option number C correct answer. Right answer होगा zero point zero zero one M M answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी blind hole, stock, slot, step आदि की गहराई मापने और चेक करने के किस माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन है कि किसी ब्लाइंड होल, स्लॉट, स्टेप आदि की गहराई मापने और चेक करने के लिए किस माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन हमारा दिया हुआ है। ऑप्शन है outside micrometer, inside micrometer, depth micrometer, screw thread micrometer. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? डेप्थ माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि माइक्रोमीटर किस सिद्धांत पर बनाया जाता है? स्क्रू थ्रेड के लीड पर, पिच के सिद्धांत पर, स्क्रू थ्रेड के लीड और पिच के सिद्धांत पर, इसमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number C, screw thread के लीड और पिच के सिद्धांत पर। Option number C correct answer, right answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के बाद एक लाइक जरूर कीजिएगा और वीडियो पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के व्हाट्सएप या फेसबुक शेयर कर सकते हैं जिससे कि आपके दोस्तों को भी लाभ मिल सके। आइए अगला क्वेश्चन है पांचवा नंबर, माइक्रोमीटर से कितने तक की सूक्ष्मता मापी जाती है? Zero point zero one M M, zero point zero two five M M, zero point zero zero one M M, zero point zero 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 one M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number A, zero point zero one M M. Option number A correct answer, right answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इंग्लिश माइक्रोमीटर का अल्पतांक का मान कितना होता है? ऑप्शन दिया हुआ है zero point zero one M M, zero point zero two five M M, zero point zero zero one M M, zero point zero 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 one M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number C, zero point zero zero one M M. Option number C correct answer, right answer होगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस माइक्रोमीटर का प्रयोग बाहरी मापों को मापने के लिए किया जाता है? Outside micrometer, inside micrometer, depth micrometer, screw thread micrometer. किससे मापा जाता है बताइए?
ऑप्शन नंबर आपका ए, आउटसाइड माइक्रोमीटर से मापा जाता है। Option number A correct answer right answer होगा। बाहरी का जो माप मापा जाता है आउटसाइड माइक्रोमीटर से मापा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मीट्रिक आउटसाइड माइक्रोमीटर का रेंज होता है, और क्वेश्चन दिया हुआ है कि मीट्रिक आउटसाइड माइक्रोमीटर का रेंज होता है बीस एम एम, पच्चीस एम एम, पंद्रह एम एम, तीस एम एम। रेंज उसका जो है कितना दूरी तक होता है, तो बताइए राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, बताइए आप लोग। तो राइट आंसर इसका क्या होगा दोस्तों, बीस एम एम, पच्चीस एम एम, पंद्रह एम एम, तीस एम एम, कितना होगा बताइए राइट आंसर इसका आपको। अगर राइट आंसर आपको अगर आता है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर आंसर दे सकते हैं, जिससे कि आपको अंदाजा लगेगा कितना मेरा सही और कितना गलत हुआ। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी पच्चीस एम एम तक दूरी तक इसका जो है रेंज रहता है। ऑप्शन नंबर आपका B correct answer right answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन, किसी माइक्रोमीटर की प्रारंभिक रीडिंग को कहते हैं इकाई रीडिंग, प्राथमिक रीडिंग, जीरो रीडिंग, कोई नहीं। इसको क्या बोलते हैं, जो सबसे पहले जो रीडिंग होता है उस पर उस रीडिंग को क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है हमारा ऑप्शन नंबर सी। क्या बोला जाता है, zero reading. Option number C correct answer right answer होगा जीरो रीडिंग। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अंदरूनी मापों के लिए किस माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है? Outside micrometer, inside micrometer, depth micrometer, screw thread micrometer. किसका प्रयोग किया जाता है? प्रयोग किया जाता है इनसाइड माइक्रोमीटर। अंदरूनी मापों के लिए किस माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है? तो इनसाइड माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मीट्रिक बर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट होता है zero point zero one M M, zero point zero two five M M, zero point zero zero one M M, zero point zero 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 one M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा zero point zero zero one M M. Option number C correct answer right answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Metric vernier height gauge, vernier depth gauge का लिस्ट काउंट कितना होता है, कितना एम एम होता है? Zero point zero one M M, zero point zero two five M M, zero point zero two M M, zero point zero zero one M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? Option number C correct answer होगा zero point zero two M M. चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है बर्नियर वेवल प्रोटेक्टर का लिस्ट काउंट होता है दस डिग्री, पाँच डिग्री, पंद्रह डिग्री, एक डिग्री। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी पाँच डिग्री। ऑप्शन नंबर बी पाँच डिग्री होता है। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, बर्नियर हाइट गेज के कौन कौन से प्रकार है? Fixed vernier height gauge, adjustable vernier height gauge, उपयुक्त दोनों, कोई नहीं। बर्नियर हाइट गेज के कौन कौन से प्रकार होते हैं? इसका आंसर होगा उपयुक्त दोनों। Option number C correct answer, right answer होगा दोस्तों। इसमें फिक्स्ड बर्नियर हाइट गेज भी होगा और एडजस्टेबल बर्नियर हाइट गेज भी होगा, दोनों होगा करेक्ट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गहराई के मापों को सूक्ष्मता सूक्ष्मता में मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है outside micrometer, inside micrometer, vernier depth gauge, screw thread micrometer. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी सही होगा, vernier depth gauge. Option number C correct answer, right answer होगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि डायल कैलिपर का लिस्ट काउंट होता है zero point zero two M M, two M M, zero point zero two zero zero two M M, zero point zero two M M. क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा? Option number D zero point zero two M M right answer correct answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि digit outside micrometer combi micrometer का लिस्ट काउंट होता है zero point zero one M M, zero point zero two five M M, zero point zero two M M, zero point zero zero one M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा option number D zero point zero zero one M M right answer correct answer होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए इतना ही तक आज, थैंक यू, धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में आपसे नेक्स्ट वीडियो लेकर के। आज तक इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू.